चार, गर्भपात क्यों? मजबूरी या गैर सहमति से बने संबंध से उत्पन्न गर्भावस्था। अज्ञानवश, चूंकि भारत में कम उम्र विवाह प्रचलित है, जहां यौन अज्ञानता एक गंभीर चिंता का विषय है। पति की आपत्ति, साइड इफेक्ट्स का भय, निरोध विधियों का गलत प्रयोग, विभिन्न कारणों से निरोध विधियों की अनुपलब्धता और निरोध विधि की असफलता के कारण गर्भनिरोधक विधि के उपयोग की असमर्थता, समय पर सूचना और परामर्श का नहीं मिलना। पाँच, प्रस्तावित एमटीपी संशोधन विधेयक 2014 विधेयक 1971 के बाद की प्रगति, चिकित्सा प्रौद्योगिकी में विकास का हवाला देते हुए 20 सप्ताह से 24 सप्ताह के बीच गर्भपात की अनुमति प्रदान करता है यदि माता या भ्रूण को खतरा हो। जीवन के लिए खतरनाक भ्रूण असामान्यता की स्थिति, इसकी जांच गर्भावस्था के 18 सप्ताह बाद ही की जा सकती है, में गर्भपात पर किसी समय प्रतिबंध को आरोपित नहीं किया गया है। इसमें ध्यान रखा गया है कि गर्भावस्था की समाप्ति की अनुमति अवश्य मिले यदि यह बलात्कार का परिणाम हो। इस बात को मान्यता दी गई है कि यौन सक्रिय अविवाहित स्त्री एक निर्धारित समयावधि के अंदर गर्भपात की अनुमति मांग सकती है यदि गर्भावस्था अनियोजित है। वर्तमान कानून में यह व्यवस्था सिर्फ विवाहित स्त्रियों के लिए है। छह, आगे की दिशा, स्त्रियां बराबर की नागरिक मानी जाए। उनका अपने शरीर, प्रजनन और मातृत्व पर नियंत्रण का अधिकार उनके सशक्तिकरण के लिए अनिवार्य है। न्यायपालिका और नीति निर्माताओं को एक धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण अपनाते हुए ये सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि भारत की महिला नागरिकों को भी संविधान और मानवाधिकारों पर स्वीकृत अंतर्राष्ट्रीय नियमों के अनुरूप एक समान नागरिकता अधिकार हासिल है। इसके अंतर्गत ही महिलाओं को जीवन का अधिकार, गरिमा का अधिकार और वैज्ञानिक प्रगति से लाभ पाने का अधिकार शामिल है। पितृसत्तात्मक मानसिकता उनके प्रजनन अधिकार पर न थोपी जाए। महिलाओं को अपने गर्भ में पल रहे शिशु की जेनेटिक विकृतियों को मानने और फैसला लेने के लिए तीन से चार सप्ताह का और समय मिलना चाहिए, क्योंकि 20 सप्ताह भ्रूण की विकृतियों का पता लगाने और कोई निर्णय लेने के लिए बहुत कम समय है। महिलाओं के प्रति अपराधों को देखते हुए शिशु को जन्म देने न देने का हक भी महिला को मिलना चाहिए, क्योंकि वह किसी और की गलती का बोझ ताउम्र ढोती रहे इसके लिए विवश करना उसके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है।